हालो फ्रेंड्स मेरा नाम है प्रकास आप सबको फिर से हमार यूटूब चैनल पर और एक नई वीडियो पर बहुत बत स्वागत है सो फ्रेंड्स हम लोग ने जो बेसिक वीडियो बना रहे थे नीट 2020 के लिए जहां पर हम लोग ने सब सब सिलाबस के बारे मेंडिक स्क्स कर रहे reinforces और वह सीलावस में फिर ओर बाइलोजे का सिलावस हमने डिसक्स कर जिये हैं और यह बात हमने आपको पहले भी बता चुक clicking और chemistry में हम लोगों ने physical और inorganic chemistry का सिलाबस पर discuss कर चुगे हैं तो organic chemistry बचाता है तो आज इस वीडियो पर हम लोगों ने organic chemistry को यानि कि organic chemistry में कितने chapters आप लोग बढ़ंगे जो कि जहां से कि आपको 2020 में question आएगा ठीक है यानि कि organic chemistry का syllabus 11th class में क्या है वह सब कुछ इस वीडियो के हम लोगों ने discuss करेंगे इसलिए दोस्ति इस वीडियो के एंग तक देखेगा simple वीडियो है और basic वीडियो है ठीक है अगर आप इस वीडियो के एंग तक देखते हो तो आप पता चल जाए कितने chapters आपको पढ़ना है ठीक है तो दोस्त आपने GOC बोलते हैं यानि कि General Organic Chemistry सारा का सारा basic चीज उजरा आपको मिलेगा आज सो मेरे जीम नमेल ग्लिर्चर बगरा बगरा सब कुछ मिलेगा अगर आप NCAT देखोगे तो आपको अच्छे से समाज में आएगा ठीक है तो मेरा सजेशन मनोगा तो ये GOC बाला चाप्टर तो गया पूरा 11 क्लास का एकदम पूरा अगराने के विश्चर गया सासे 12 का भी जाएगा तो इसलिए इस चाप्टर को अच्छे से पढ़िएगा मैं क्यूं बोल रहा हूं आप जो पढ़ोगे क्या क्या चाप्टर टपिक हो पता चलेगा तो भी आपको समझ में आएगा म क्यों मतलाव इस चाप्टर की मंट ए मधिया रहा है ठीक है कहला चंटर हो गया उसके जो दूसरा चंटर है 11 तुआ क्लास का हो है औहाज़ क्लास है इस हे हुह उसलिए नहीं चंटर में यह हो गया 11 अब करते हैं तुविल क्लास में मेरे सब से साथ चाप्टर से आपको पढ़ना है और गानिक ही मिश्टर पर तो साथ चाप्टर में लास्ट में जो तीन चाप्टर से वह थीरिटिकल चाप्टर से समझने बाला चीज भी है लेकिन उसका आप एंसे डायरेट मतलब पढ़ लेना एक तो फिरल जाता है ठीक है यह जो यह तिन चाप्टर को मेंस मत करियेगा अच्छे से पढ़ियागा ठीक है अब दोस्तों बात करते हैं जो में और्गानिक क्मिस्टर ज वह उसके बार में हम बात करते हैं तो जो पहला चाप्टर है ओह है ऑर्गानिक कॉंपांड्स कॉंटेवन ह्लोगेन यानि कि हालोगेन ड्याइरिवेट्स पिनोज था यह हो अगोर नेञा देटोन डिवाटकर, अब तो और इसी साथ चाप्टर 12 में और दो चाप्टर 11 में चुकी मैंने बोला इसी 9 चाप्टर से आप यह मान के चलो नीट में नॉर्माली मेरे सबसे जितना मुझे पता है 12 से लेके 15 कोशिन तक पूछता है तो इसलिए और गानिक केमिश्ट्री को कभी पर स्कीप कर मत करना है स्कीप कर देंगा हमको समझ में नहीं आता है नहीं आपको समझना पड़ेगा जैसे भी हो क्योंकि यह कुशिन पॉइंट आप ही एक्जाम पॉइंट यह बहुत ही ज्यादा इंपोर्ट है ठीक है ना तो इसलिए हर चप्टर को समझना है और उसको जेतना अच्छा से एक शिलत्यफे बैंग नो hall को समय है तो ड्युक्त कुन प्रश्ट वीडियो से प्लाइब हमें प्रश्राइब दीच गर्मंचा में नहीं पींपराड फुक्स करक्श्पर उसक्या था आ है और जोसे की के दुश्री कर करूंगा सदेसाथ आईसर के बार में भी अच्छे से डिस्वर्ज कुरूंगा आईसर एक जब पैटन और आइसर के आपको कैसे करा करना सब कुछ अच्छे से तो अगर आप लेना चाहते हैं तो हमारा चैनल कभी तक सबस्राइब नहीं किए हो तो सब्स्राइब करके उसके वाला घंटी को प्रेस कर लेना ठीक है और इस वीडियो को स्यार कर लेना और आपका कोई कमेट मतलब कुछ बोलना मतलब सब्सक्राइशन देना चाहते हो तो प्लीज आप मुझे नेचे कमेटरेशन में बता सकते हो तो आज के लिए इतना ही मिलता हूं को एक नई वीडियो क सब्सक्राइब एक कोई सा इंफर्मेशन था तब तके लिए थांक्यू टेक क्यार और बाई